Hello friends, data structure सीखने की सीरीज में आज हम देख रहे हैं चैप्टर 55, जिसमें हम सीखेंगे breadth first search. Breadth first search क्या है? तो ये है Graph traversal. जब हम किसी पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन को एज अ ग्राफ स्टोर करते हैं, ग्राफ Data Structure के बारे में हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, तो कोई भी इंफॉर्मेशन ऐसी होती है जिसको हमें ग्राफ Data Structure में स्टोर करना होता है, तो कोई भी ऑपरेशन जो उस ग्राफ पे हमें अप्लाई करने हैं उसके लिए हमें ग्राफ को ट्रैवर्स करना सीखना होगा। यानी ग्राफ को ट्रैवर्स करना एक बहुत ही बेसिक सी रिक्वायरमेंट है कि यदि आप ग्राफ में जो इंफॉर्मेशन स्टोर कर रहे हैं उसको उसके ऊपर कोई भी ऑपरेशन परफॉर्म करना चाहते हैं तो आपको एक एक वैल्यू को विजिट करना होगा। तो ग्राफ क्या है? बहुत सारे नोड्स हैं, वर्टाइसेस हैं, एक एक वर्टेक्स को आपको विजिट करना होगा और इसी को हम बोलते हैं ग्राफ को ट्रैवर्स करना। इससे पहले हम ट्री में भी ट्रैवर्सिंग देख चुके हैं, वहां पे हमने देखा था pre order traversing, in order, post order traversing देखी थी या लेवल ऑर्डर ट्रैवर्सिंग देखी थी। तो कई तरह की ट्रैवर्सिंग एल्गोरिथम्स हमने वहां पर समझी थी। आज हम Graph traversal भी देख रहे हैं, इसमें भी हम देखेंगे कि कई तरह से हम ग्राफ को ट्रैवर्स कर सकते हैं। So to problem, to solve problems on graphs, we need a mechanism for traversing the graphs, जो मैंने अभी आपसे बात कही। Graph traversal algorithms are also known as graph search algorithms. Graph traversal algorithm में दो बड़ी मेजर एल्गोरिथम हैं जिनको हमें पढ़ना होता है। एक है Breadth First Search और दूसरी है Depth First Search. इसी को हम BFS और डीएफएस के नाम से जानते हैं। आज का हमारा जो टॉपिक है वो है Breadth First Search को समझना। Breadth First Search में हम क्यू Data Structure का इस्तेमाल करने वाले हैं। आपको क्यू Data Structure भी मालूम है। जैसे हम ट्री में लेवल ऑर्डर ट्रेवर्सिंग करते हैं, यानी एक एक करके हम लेवल वाइज एक एक नोड को ट्रैवर्स करते हैं, यानी सबसे पहले लेवल ज़ीरो पे रूट नोड होता है ट्री में, उसके बाद फिर लेवल वन पे उसके दो चाइल्ड नोड होते हैं, या उसके बाद लेवल टू पे आते हैं तो नीचे और चाइल्ड नोड्स होते हैं। तो लेवल बाय लेवल हम ट्रैवर्सिंग करते हैं। Breadth First Search भी कुछ उसी तरीके से है, लेकिन ये ग्राफ में कैसे होती है इसको हमको समझना है। तो जो लॉजिक है उसको समझने के लिए पहले मैं आपको एक ग्राफ, सैंपल ग्राफ दिखा रहा हूँ। ये एक ग्राफ है, इसमें मेरे पास कुछ वर्टाइसेस हैं, नोड्स हैं A B C D E F, और इनको कनेक्ट करने वाली एजेस हैं। तो ये मेरे पास इंफॉर्मेशन रखी हुई है। तो अब इसको ट्रैवर्स कैसे करना है इसका लॉजिक समझते हैं। तो ड्यूरिंग एग्जीक्यूशन हम जब इस एल्गोरिथम को चलाएंगे तो हम हर एक नोड को कोई एक स्टेटस सेट करेंगे, यानी तीन तरह के स्टेटस नोड के हो सकते हैं, status one, status two, status three. Status one कहलाएगा रेडी स्टेट, स्टेटस टू कहलाएगा वेटिंग स्टेट और स्टेटस थ्री कहलाएगा प्रोसेस्ड स्टेट। जब आप ग्राफ को ट्रेवर्स कर रहे हो तो डेफिनेटली आप एक एक वर्टेक्स का कुछ यूज करने चाहते हो, इसलिए तो आप उसको विजिट कर रहे हो। तो जो भी प्रोसेसिंग आपको करनी है एक एक नोड की, एक एक वर्टेक्स की, तो अगर आपने किसी नोड को प्रोसेस कर दिया है तो आप कहोगे उसकी स्टेटस थ्री हो चुकी है। यदि अभी अभी तक विजिट नहीं किया है आपने, अभी तक उसकी बारी नहीं आई है, तो वो स्टेटस वन है, यानी अभी रेडी स्टेट में है, और प्रोसेस होने के लिए आ, वो एलिजिबल हो गया है तो वो वेटिंग स्टेट में चला जाएगा, उसको हम बोलते हैं स्टेट टू। अभी ये बात और बेहतर तरीके से समझ में आएगी जब मैं एक एग्जाम्पल लेकर आपको समझाऊंगा। तो ये हमारे पास एल्गोरिथम है। एल्गोरिथम में कुल मिला के सिक्स स्टेप्स हैं, आप देख सकते हैं। अभी मैं एक एक स्टेप करके ट्रेस करता हूं इसको। पहली स्टेप में हम लोग क्या करने वाले हैं, initialize all nodes to the ready state one, मतलब स्टेटस सबका क्या कर देना है, सबसे पहले वन कर देना है। तो जैसे ये है, तो यहाँ पे मुझे सभी का स्टेटस वन कर देना है। तो मैं क्या करता हूँ, सभी नोड के साइड में उसका स्टेटस लिख देता हूँ। जैसे मैंने लिख दिया वन, बी का भी वन लिख दिया, सी का भी वन लिख दिया, डी का भी वन लिख दिया, ई का भी वन लिख दिया और एफ का भी वन लिख दिया। यानी इनिशियली सबका स्टेटस क्या है, वन है। अच्छा, ये जो एल्गोरिथम्स होती हैं इनमें हमें जब एक एक नोड को ट्रेवर्स करना है तो किसी नोड से तो स्टार्टिंग करनी होगी। ट्री में तो क्या होता है, रूट नोड होता है। अब यहाँ तो किसी भी नोड से स्टार्टिंग की जा सकती है। तो जिस नोड से हम स्टार्टिंग करने वाले हैं उसको हम सोर्स नोड कहते हैं। तो पुट द स्टार्टिंग नोड, हम जिसको सोर्स नोड कह रहे हैं वो है नोड ए, ठीक है। अभी हमारे एग्जाम्पल में वो कोई भी हो सकता है। तो जिस नोड को आप स्टार्टिंग नोड कह रहे हो उसको मैं यहाँ ए कह रहा हूँ। तो put the starting node A in the queue, यानी अब हम एक क्यू बनाएंगे और ए को क्यू के अंदर रख देंगे। तो आप जानते हैं क्यू क्या होती है। तो देखिए मैंने एक क्यू बना ली, ठीक है, ये क्यू है, इसका नाम रख लेता हूं क्यू, ओके। इसके अंदर मैंने क्या रख लिया, ए रख लिया, ठीक। अच्छा, और क्या करना है, साथ ही साथ क्योंकि ए क्यू के अंदर आ चुका है उसका स्टेटस हम चेंज करके टू कर देंगे। स्टेटस टू मतलब क्या है, वेटिंग स्टेट।
तो देखिए जैसी ए क्यू के अंदर आया वैसे ही हमने उसकी स्टेटस को कर दिया चेंज। तो मैं यहाँ पर वन की जगह कर देता हूँ टू, ठीक है। तो बाकी सबका स्टेटस अभी वन है, लेकिन जो नोड क्यू में आ जाएगा वो वेटिंग स्टेट में कहलाएगा। यानी क्यू में जो है वो लाइन में लगा हुआ है, प्रोसेस होने का इंतजार कर रहा है, और जो अभी लाइन में ही नहीं लगा वो अभी रेडी स्टेट में है, यानी लाइन में लगने को तो तैयार है, वेटिंग स्टेट में आने को तैयार है, लेकिन अभी लाइन में लगा नहीं है। तो बाकी सारे नोड का स्टेटस वन है और ए का स्टेटस हो चुका है टू। तो ये दो स्टेप्स हमको क्लियर समझ में आई। अब देखिए तीसरी स्टेप, तीसरी स्टेप में हम लगा रहे हैं एक लूप। लूप के अंदर ये फोर्थ और फिफ्थ स्टेप को हम एग्जीक्यूट करेंगे, यानी ये दोनों स्टेप लूप के अंदर है। तो लूप क्या कहता है, लूप को तब तक चलाना है जब तक कि क्यू एम्प्टी नहीं हो जाता। फिलहाल देखिए क्यू एम्प्टी है क्या, नहीं, क्यू के अंदर ए रखा हुआ है इसलिए क्यू एम्प्टी नहीं है। और अगर क्यू एम्प्टी नहीं है तो अभी लूप चलेगा। और स्टेप नंबर फोर में क्या होगा, रिमूव करिए फ्रंट नोड को क्यू से। अब आप जानते हैं क्यू में इंसर्शन और डिलीशन का लॉजिक क्या है। इंसर्शन एक एंड से होता है तो डिलीशन दूसरा एंड से होता है। तो जो सबसे पहले आया है वही सबसे पहले डिलीट होगा। तो अभी फिलहाल क्यू में एक ही नोड है, तो जो फ्रंट में रखा हुआ है वो ए है, इसी को हम निकालेंगे। तो हम इसको निकाल के क्या करेंगे, इसको हम प्रोसेस कर देंगे और इसकी स्टेट जो है वो थ्री कर देंगे। तो हमने क्या किया, ए को इसमें से निकाल दिया, ठीक है। ठीक है, मैं ए को क्यू में से निकाल देता हूं और इसका स्टेटस कर देता हूं थ्री। इसका मतलब जो ए है वो प्रोसेस हो चुका है। फाइन। अब क्या करना है, स्टेप नंबर फाइव में जो क्यू में से आपने निकाला ए, उसको तो आपने प्रोसेस कर लिया, पर उसके जितने नेबर्स हैं उन सबको आपको क्यू में रखना है। अच्छा, उसके नेबर्स कौन है पहले तो वो देखें। ए के नेबर्स वो हैं जो ए से डायरेक्टली कनेक्टेड है, यानी एक तो है बी, एक यहाँ पे सी दिख रहा है और एक यहाँ पे ई दिख रहा है। इन तीनों को मुझे क्यू के अंदर पहुंचाना है। तो मैं क्यू के अंदर इनको रख रहा हूं। तो मैंने सबसे पहले रखा बी को, फिर मैंने रखा सी को, ओके, और फिर मैंने रखा ई को। तो ये इसके तीनों नेबर्स रख दिए हमने, ठीक है। तो देखा जाए तो सबसे पहले ए प्रोसेस हो चुका है। ए के बाद इसके जो तीन नेबर्स थे बी, सी, ई, इनकी बारी आई है, ठीक है, ओके। तो स्टेप नंबर फाइव में एक तो हमने क्या किया, जितने नेबर्स थे ए के वो सबको क्यू में रख लिया और उनका जो स्टेटस था वो चेंज कर दिया, है ना। अच्छा, लेकिन एक चीज़ ध्यान रखिए, आप ए के उन्हीं नेबर्स को देखेंगे जिनका रेडी स्टेट वन होगा। मतलब आप इन नेबर्स को अगर क्यू में रखने जा रहे हैं तो ये ज़रूरी है कि वो अभी स्टेटस उनका वन हो, क्योंकि जब वो क्यू में आएंगे तो उनका स्टेटस टू हो जाएगा। लेकिन अगर उनका ऑलरेडी स्टेटस टू है या थ्री है तो प्रोसेस हो चुके हैं या क्यू में ऑलरेडी हैं, तो उन्हें क्यू में लाने की ज़रूरत नहीं है। तो ये ज़रूरी है कि ए के जिन नेबर्स को आप क्यू में रख रहे हैं उनकी अभी रेडी स्टेट, उनका अभी स्टेटस वन हो। तो अभी बाय चांस बी सी ई तीनों का ही स्टेटस वन था, इसलिए मैंने तीनों को ही क्यू में रख दिया। और क्या किया, इनका, इनके जो स्टेटस की वैल्यू है उसको मैंने चेंज कर दी, यानी क्योंकि अब वो क्यू में आ चुके हैं तो अब ये टू हो जाएगा, सी का स्टेटस भी टू हो जाएगा और ई का स्टेटस भी टू हो जाएगा। What next, ये लूप हमारा एक बार चल गया है। अब फिर से देखिए क्या क्यू एम्प्टी है? नहीं, क्यू एम्प्टी नहीं है, क्यू में तीन वर्टाइसेस रखे हुए हैं। तो हम क्या करेंगे, स्टेप नंबर फोर यानी लूप के अंदर आए, रिमूव करो फ्रंट नोड को, फ्रंट बी को इसमें से हम निकालेंगे। तो ये मैंने बी को निकाला और जिसको हमने निकाला समझ लीजिए उसको हमने प्रोसेस कर दिया, प्रोसेस कर दिया तो उसका स्टेटस हो जाएगा थ्री। Got it. तो ए भी प्रोसेस हो चुका है, बी भी प्रोसेस हो चुका है। Got it. अच्छा, अब बी के जितने नेबर्स हैं उनको हमको क्यू में रखना है, यानी स्टेप नंबर फोर तो हमने कंप्लीट कर ली, क्यू से बी को निकाल दिया जो फ्रंट में रखा था उसको प्रोसेस कर दिया, उसका स्टेटस हमने थ्री कर दिया। अब हम बी को जिसको हमने निकाला था उसके सभी नेबर्स देखें, वो नेबर्स जिनका स्टेटस वन है। देखिए बी का एक नेबर तो ए है, पर चूंकि ए का स्टेटस ऑलरेडी थ्री हो चुका है, वन नहीं है, तो उसको हम इग्नोर करेंगे। बी का दूसरा नेबर है डी, तो डी का स्टेटस अभी वन है, इसलिए हम उसको रख सकते हैं क्यू के अंदर। तो मैंने डी को क्यू के अंदर रखा। देखिए मैं आगे जोड़ता जा रहा हूँ, यानी इंसर्शन हमेशा रेयर में हो रहा है और डिलीशन हमेशा फ्रंट से हो रहा है क्योंकि ये क्यू है। और दूसरा नेबर है बी का एफ, जिसको मुझे इंसर्ट करना है, और जिस जिसको मैंने इंसर्ट किया है उनका स्टेटस भी मुझे चेंज करना है, यानी डी का स्टेटस हो जाएगा टू क्योंकि अब वो क्यू में आ चुका है, और एफ का भी स्टेटस हो जाएगा टू क्योंकि वो भी क्यू में आ चुका है। ओके, तो अब मुझे क्या करना है, बी, बी के अंदर मैंने बी के जितने नेबर्स थे उनको क्यू में रख लिया है। तो ये मान लीजिए कि बी के नेबर्स कौन-कौन हमने रख लिए, एक डी रख लिए और एक एफ रख लिया, ठीक है। ओके, अब क्या करें, स्टेप नंबर 5 हमारी कंप्लीट हो चुकी है। अब हम वापस से, क्योंकि ये लूप एक और बार चल चुका है, फिर से हम चेक करते हैं क्या क्यू एम्प्टी है। देखिए क्या क्यू एम्प्टी है, नहीं, तो फिर अभी लूप चलेगा। स्टेप नंबर 4 फिर से चलाते हैं। इसमें हम रिमूव करेंगे फ्रंट नोड। फ्रंट नोड अभी कौन है, यहाँ पर है सी, तो सी को मैं निकालूंगा। तो मैंने यहाँ से सी को निकाल लिया, सी को निकाल लिया और उसको प्रोसेस कर दिया, तो सी का स्टेटस हो गया 3, तो सी हमारा प्रोसेस हो चुका है। अब स्टेप नंबर 5 में आते हैं। स्टेप नंबर 5 में क्या करने वाले हैं, हम इसके सभी नेबर्स को देखने वाले हैं। अच्छा, लेकिन सी के नेबर्स कौन कौन है, ए है, डी है और ई है। पर आप देखिए जरा ध्यान से, ए का स्टेटस भी 1 नहीं है, डी का स्टेटस भी 1 नहीं है और ई का स्टेटस भी 1 नहीं है, तो इसका कोई भी नेबर एलिजिबल नहीं है क्यू में आने के लिए, इसलिए कोई भी नई एंट्री क्यू के अंदर नहीं हो रही है। तो स्टेप नंबर 5 हमारी कंप्लीट हो गई और फिर से लूप चल रहा है, एक बार और कंप्लीट हो गया। क्यू को देखें, क्यू एम्प्टी है क्या? नहीं, अभी एम्प्टी नहीं है। तो क्यू में क्या है, फ्रंट में ई, तो हमने ई को निकाला। ई को जैसे ही निकाला तो हम ई का स्टेटस भी चेंज कर देते हैं, 3 कर देते हैं, यानी ई भी प्रोसेस हो चुका है। और ई के नेबर्स को देखते हैं, ई के नेबर्स कौन है, सी है, पर वो ऑलरेडी उसका स्टेटस 1 नहीं है। ए है एक और नेबर, ई का नेबर एक और क्या है, ए, लेकिन वो भी स्टेटस 1 नहीं है। फिर ई का एक और नेबर है डी, पर उसका स्टेटस भी 1 नहीं है। ई का एक और नेबर है एफ, पर उसका भी स्टेटस 1 नहीं है। तो कोई भी नई एंट्री क्यू में नहीं होगी। उसके बाद फिर से हम देखते हैं क्यू एम्प्टी है क्या, नहीं, क्यू में अभी भी नोड है। फ्रंट नोड निकालते हैं, हमने डी निकाला तो डी को प्रोसेस कर लिया, डी का स्टेटस हो गया 3। और फिर डी के प्रोसेस हो जाने के बाद डी के नेबर्स को देखते हैं, पर हम जानते हैं कि किसी का भी स्टेटस यहाँ 1 नहीं बचा है, तो डी के जो नेबर्स हैं बी सी ई तीनों ही ऑलरेडी स्टेटस 1 को पार कर चुके हैं। इसका मतलब कोई भी नई एंट्री क्यू में नहीं आएगी। लूप एक बार फिर चल गया। अभी फिर देखते हैं कंडीशन, क्यू एम्प्टी है क्या, नहीं, क्यू एम्प्टी नहीं है। तो क्यू के फ्रंट में जो है उसको निकालते हैं, यानी एफ, एफ निकाला, एफ का स्टेटस हमने 2 से 3 कर दिया, तो एफ भी हमने प्रोसेस कर लिया। तो इस तरीके से ये पूरा हुआ है ना। एफ का कोई भी नेबर क्योंकि नया एंटर नहीं हो रहा है क्यू में, तो जब हम चेक करेंगे कि क्यू एम्प्टी है क्या, तो यस, अब क्यू एम्प्टी हो चुका है और इसीलिए ये लूप एंड हो जाएगा। और जैसे ही लूप हमारा एंड हुआ तो ये एग्जिट हो गया, यानी हमारा प्रोग्राम एंड हो गया। अभी आप इसमें देखें जरा कि हमने किस ऑर्डर में ट्रैवर्सिंग करी। सबसे पहले हमने ए को प्रोसेस किया था, फिर हमने बी को प्रोसेस किया था, फिर हमने सी को। यानी आप तो देखिए ये जो क्यू में वैल्यूज रखी है ना, आप उनको देख लीजिए। पहले ए निकला था, फिर बी, फिर सी, फिर ई, फिर डी, फिर एफ, मतलब पहले ए फिर बी सी ई, उसके बाद फिर डी एफ, यानी लेवल वाइज ट्रेवर्सिंग हो रही है। यस, इसमें क्या हो रहा है, Breadth First Search, मतलब ए के नीचे जो अगला लेवल है पहले वो पूरी ब्रेड्थ वो पूरी चौड़ाई में पूरा कवर हो जाएगा, उसके बाद अगले लेवल पे आएंगे। तो डेप्थ में बाद में जाएंगे, ब्रेड्थ को पहले एग्जीक्यूट करेंगे, इसीलिए इसका नाम है Breadth First Search. तो I hope आपको ये लॉजिक समझ में आया होगा और Breadth First Search को Breadth First Search क्यों कहते हैं ये भी समझ में आया होगा। अब यदि आपको ये वीडियो पसंद आया तो आप इसको Like करें। यदि आपको लगता है कि और इस तरह के videos आप देखने में इंटरेस्टेड हैं तो आप इस चैनल को भी ज़रूर से SUBSCRIBE करें ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं उसकी जानकारी आपको मिल जाए। इसके अलावा मेरी एक वेबसाइट है www.mysirg.com। इस वेबसाइट पे आपको C, C plus plus, Java, PHP, MySQL, data structure, DBMS इनके वीडियो कोर्सेज मिलेंगे। यानी आप पूरा पूरा कोर्स वीडियो लेक्चर्स के थ्रू कर सकते हैं। इस साइट पे एक सीक्वेंस में वीडियो लेक्चर्स आपको मिल जाएंगे, आप एक एक करके देखते जाइए, पूरा कोर्स कंप्लीट होगा। ये Data Structure कोर्स का चैप्टर 55 है, इसका मतलब इसके पहले 54 चैप्टर्स ऑलरेडी हैं। तो यूट्यूब में अगर ढूंढने में दिक्कत जाती है तो इस साइट में आपको ईजीली ये सब कुछ मिल जाएगा। इसके अलावा इस साइट में विजिट करने का फ़ायदा ये है कि इसमें प्रोग्रामिंग एक्सरसाइज भी हैं और उनके वीडियो सॉल्यूशंस भी बने हुए हैं, तो आपको न केवल प्रोग्राम के सॉल्यूशन मिलेंगे बल्कि उनको बनाने की सही अप्रोच भी समझ में आएगी। कैंपस प्रिपरेशन से रिलेटेड भी कंटेंट आपको इस साइट पे मिलेगा और सबसे बड़ी बात है इसमें हर दिन एक नया वीडियो अपलोड होता है, तो ये बहुत ही एक्टिव साइट है। तो आप जब भी इसको विजिट करते हैं आपको कुछ नया कंटेंट मिलता है, तो मैं चाहूँगा कि आप इसे बुक मार्क कर लीजिए, आपको लगता है ये काम की है। आ, एक और बात कि ये पूरे के पूरे videos ना हिंदी में है। हिंदी में होने के कारण बहुत सारे लोगों के काम के हो सकते हैं क्योंकि हिंदी में कंटेंट कम है। इंग्लिश में कंटेंट तो बहुत मिलता है लेकिन हिंदी में कंटेंट कम मिलता है, तो इस लिहाज से ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और सबसे ऊपर की बात भैया, ये सब कुछ फ्री है, इसमें कोई चार्जेस आपको कहीं नहीं देने हैं, आपको सिर्फ videos देखने हैं। तो यदि आपको बहुत अच्छा लगे और लगे कि हाँ ये वर्थ है तो आप प्लीज़ मेरी साइट को अपने फेसबुक वॉल पे पोस्ट करिए, इन videos को मेरे फेसबुक अपने फेसबुक वॉल पे पेस्ट करिए ताकि बहुत सारे लोगों तक ये videos पहुंच पाएँ। तो जितना ज़्यादा आप Share करेंगे, क्योंकि देखिए मैं इसका कोई चार्ज आपसे नहीं ले रहा हूं, पर मैं आपसे उम्मीद कर रहा हूं कि यदि आपको पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ आप इसको स्प्रेड करिए, क्योंकि अगर हम इसको स्प्रेड करेंगे ना तो ये एजुकेशन में की जो प्रॉब्लम है ना ये सॉल्व हो जाएगी। तो आ, मैं आपसे बस इतनी ही उम्मीद कर रहा हूँ। Thank you.